हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम ये चैप्टर की जो Reading है उसे कंप्लीट करेंगे। Need of water some time less some time more. मैंने आपसे समझाया था कि कभी-कभी आपके जो फसलें होती हैं उन्हें पानी की अधिक आवश्यकता होती है और कभी-कभी जो होती है वो कम होती है। Every crops need different quality of water. हर मतलब जितनी भी आपकी क्रॉप्स होती हैं सब में पानी की जो शोषण करने की क्षमता होती है सबकी अलग-अलग होती है। जैसे कि कुछ फसलें जो होती हैं वो अधिक पानी में होती हैं और कुछ जो होती हैं कि इसमें बहुत कम पानी का यूज होता है। If a farmer know this, यदि मतलब फार्मर इस बारे में जानता है तो best use of water can be made, वो यानी कि पानी का सही उपयोग कर सकता है, बना सकता है, मतलब उस तरीके से मेड बना सकता है। बेस्ट यूज कर, मतलब कि जिस फसल में जितना पानी देना है उसी के अकॉर्डिंग वो पानी दे सकता है। Some crop need more water while some need less water. कुछ आ, उस फसलों को अधिक पानी की और कुछ को कम पानी की आवश्यकता होती है। जैसे कि अभी बताता कि every crop need different quantity, यानी कि प्रत्येक फसल को अलग-अलग क्वांटिटी में पानी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट हम चलते हैं, thus wastage of water can be avoided. हमें यानी कि जो पानी जो वेस्ट हो रहा है उसको उसको अवॉइड करना चाहिए। क्रॉप ऑफ राइस, जैसे कि आपकी राइस की जो फसल है, शुगर केन है, पैडी, जितनी फसल होती है, नीड मोर वाटर, उन्हें अधिक पानी की आवश्यकता होती है। वाइल क्रॉप ऑफ पी, जैसे कि मटर की फसल है, ग्राम है, ऑनियन है, कुकुम्बर है, नीड लेस वाटर, इन्हें कितने बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। यानी कि जितने भी आपकी राजस्थान में उगाई जाने वाली ऑलमोस्ट जितनी भी फसलें होती हैं वो सब कम पानी में ही देखते हैं आप। अगर कहीं आप अदर स्टेट में जाएंगे जहाँ पर चावल उगाते हैं, गन्ना उगाते हैं, तो आप देखेंगे उनमें पानी बहुत अधिक भरा हुआ होता है, तभी वो क्या होती हैं, सही मतलब ग्रो करती हैं। और जो राजस्थान में मतलब उगाई जाने वाली जो फसलें हैं, बाजरा वगैरह जो है, ये कम पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए इसे वहाँ पर ऐसी जगह पर उगाया जाता है। आपकी मतलब जो क्लाइमेटिक जो क्रॉप्स हैं, मतलब कि आपकी जलवायु के अकॉर्डिंग जो आपकी फसलें उगाई जाती हैं वो पानी की, वहाँ की जलवायु जैसी है, गर्म है, ठंडा है, उसी के अकॉर्डिंग आपकी फसलें उगाई जाती हैं। पानी कितना अधिक है, पानी लेवल, उसी के अकॉर्डिंग आपके यहाँ पर पेड़ पौधों की भी ज, मतलब पेड़ पौधे भी होते हैं। जिस जैसी जैसी जगह होगी, जैसे जहाँ पानी ज़्यादा होगा तो पानी भी, फसलें भी अच्छी होंगी और वहाँ पर पेड़ पौधे भी अधिक दिखाई देंगे। अब हम देखते हैं कि फाइंड आउट एंड टेल, आपको कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं वो बताने हैं। Which crop need the field to be completely filled with water, वो कौन सी फसल है जिसमें मतलब कम्प्लीटली फील्ड होना चाहिए वाटर। आपने धानों की जो फसल देखी होगी, I mean to से चावल वाली जो फसल होती है राइस की, उसमें पानी बिल्कुल भरा रहता है और जब भी वो उगाए जाते हैं, जब उसमें उसकी रोपाई की जाती है, मतलब कि उसे उगाते हैं, तब भी उसमें पानी काफ़ी सारा पानी होता है। जैसे आपने देखा होगा तालाब सा भरा लगता है दूर से देखने में, और उसी में उसकी उनको पौधों को लगाया जाता है। नेक्स्ट है which crop can be grown even by using minimum water वो कौन सी फ़सल है जो बहुत कम पानी में उगाई जाती है? जैसे कि आपके कौन है? पी है, ग्राम है, अनियन है, बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है और ये कम पानी में ही अच्छे उग जाते हैं। वर्किंग ऑफ़ रेड चेट यानी कि इसे रहट भी बोलते थे। रहट का क्या आ, कैसा था सिस्टम? पहले ज़्यादातर क्या करते थे पानी लगाने का जो सिस्टम था फ़सलों में वो कुएँ बावरी जो थी हमारी उनमें से पानी निकालने का एक पानी निकालने के लिए एक बैलों की आवश्यकता होती थी और बैलों से वो एक मतलब उसमें व्हील लगे होते थे जिससे कि वो चक्कर बनते थे उसमें पानी अपने आप बाहर आता रहता था ओके। अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं कि क्या सिस्टम है इसका। रेटचेट is a रहट जो होता है is a wheel like structure एक पहिए की जैसी स्ट्रक्चर होती है which is used at well और बावरी, जिसका उपयोग बावरी और कुओं में किया जाता है। Several water container are attached to it मतलब अलग अलग वाटर कंटेनर होते हैं, उससे अटैच होते हैं। वे when they are deep into water जब वो मतलब पानी की गहराई तक जाता है तो they get filled outside when this container मतलब कि वो उसमें मतलब एक पाइप जैसी रचना होती होगी रचना होती है जिससे कि वो पाइप जो है अंदर गहराई में चला जाता है और उसे घुमाने से क्या है, वो पानी जो है उसमें प्रेशर से ऊपर आता है। जैसे कि आपके आजकल ट्यूबवेल वगैरह में आता है, इस टाइप से पानी आता होगा। देखा तो नहीं है बट जैसे पढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम बताएँगे। Outside when these container come downward through a moving wheel मतलब कि वो uh, पीछे की मतलब कि नीचे की ओर उसे घुमाते हैं तो पानी बाहर की तरफ़ आता है नीचे से ऊपर आ जाता है। Water flow on the wall of the well यानी कि पानी कुएँ के दीवारों से मतलब बाहर निकलना शुरू हो जाता है। Water reach to the field through drains और नालों के, नालियों के द्वारा फ़सलों में उस पानी को पहुँचाया जाता है। Bull is use to run it इसे चलाने के लिए बैलों का उपयोग किया जाता है। If in the middle of it यदि इसे बीच में रख के करा जाए तो sugar cane machine is attached इससे शुगर केन मशीन भी अटैच कर दी जाती है। शुगर केन जूस is obtain इससे शुगर केन भी का जो जूस निकलता है गन्ने का जो रस निकलता है वो भी निकाला जा सकता है इसके बीच में रख के। और and if mustard is use और इसका मस्टर्ड जो होता है, जैसे आपने देखा होगा सरसों का जो तेल निकलवाते हैं, वो कैसे निकलवाते हैं हम, वो भी एक मशीन होती है निकालने की। तो अगर इसका यूज़ करते होंगे जहाँ पर भी आई I mean mean, जिस जिन जिन क्षेत्रों में इसका अभी भी यूज़ हो रहा है तो वो लोग इससे दो और काम कर सकते हैं। क्या? कि एक तो मस्टर्ड ऑयल निकाल सकते हैं और दूसरा शुगर केन जूस जो होता है, यानी कि गन्ने का जो रस होता है, वो भी निकाल सकते हैं। दिस इज़ कॉल्ड इसे, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? Killed two bird with one stone यानी कि एक ही पत्थर से दो चिड़ियाओं को मारना, ठीक है? Due to increasing use of electric motor यानी कि इंक्रीज करिए इलेक्ट्रिक मोटर को। Bulls are use less nowadays bulls जो है आजकल बहुत कम हो गए हैं आजकल के दिनों में। At present some people are doing small experiment on electricity production by running dynamos using bulls. क्या है? वर्तमान में कुछ लोग जो हैं कुछ छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन करने के लिए by running dynamos using bulls, यानी कि एक बुल्स को उसके चारों ओर मतलब उससे पानी के निकालने के इसमें जैसे पानी निकालने के लिए यूज़ करते हैं तो उसमें एक डायनामोज लगा देते हैं जिससे बैल चलते हैं और उससे क्या प्रोडक्ट होता है, इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली का उत्पादन होता है। More research is required in the field. इस फील्ड में बहुत सारे रिसर्च हैं जो कर आज तक मतलब चल रहे हैं। ये आपको फोटो दी हुई है, एक तस्वीर दी हुई है रेड की। ये देखो पानी का मतलब वो बना हुआ है, गोल व्हील बना हुआ है और चारों तरफ जो है उसके क्या घूमते हैं, बैल चलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट में क्या है, अब इसके क्वेश्चन आंसर जो होंगे वही होंगे। Chapter recall water flow toward slope और स्लोपी लैंड, यानी कि जो ढलान में पानी जो होता है वो चलता है, बहुत फास्ट चलता है, बहता है। इन डिफरेंट वे अलग अलग तरीक़ों से underground water can be utilized for irrigation, यानी कि अंडरग्राउंड वाटर जो है वो भी इरिगेशन के लिए यूज़ होता है। आप देख रहे हैं हमारे यहाँ मतलब कि सब जगह पर किसका यूज़ होता है इरिगेशन के लिए, जो आपका धरती के अंदर से जो पानी निकलता है, पीने का जो पानी होता है, उसका भी हम यूज़ फसलों को सिंचाई करने में कर रहे हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए जिससे कि हम आने वाले समय पानी की जो कमी बढ़ती जा रही है उसका भी सामना करना पड़े। पानी को जितना हो सके save water. Okay dear students, अब आपको इस चैप्टर की जो बुक Reading है वो अच्छे से करनी है, उसके बाद हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर कराएंगे। Okay dear students, thanks.